Hello guys, it's me Aastha. Welcome to the next video of my channel. अगर आपको ये लगता है कि ओबेसिटी की प्रॉब्लम सिर्फ ह्यूमंस को होती है तो ये बात जान के आप बेहद हैरान हो जाएंगे कि ये प्रॉब्लम वाइल्ड animals को भी होती है, जबकि उनको तो अपने शिकार को चेज़ करने के लिए बहुत दौड़ भाग करनी पड़ती है, लेकिन तब भी उनमें यह परेशानी देखी जाती है। तो चलिए फिर बात करते हैं दुनिया के ऐसे ही सात सबसे मोटे animals के बारे में। Number seven, the fattest cat. इनसे मिलिए, ये है लाइगर हरक्यूल्स। ये खुद में ही यूनिक है क्योंकि ये टाइगर और लायन का एक क्रॉस ब्रीड है। ये आपके लिए और यूनिक बन जाएगा जब आपको पता चलेगा कि ये एक सौ इकतीस इंचेस लॉन्ग और इनका वजन नौ सौ बाईस पाउंड्स का है। ये मिर्टल बीच सफारी में रहता है जो कि साउथ कैरोलिना में एक वाइल्ड लाइफ रिजर्व है। ये अपने वजन को तीस पाउंड मीट एक दिन में खाकर मेंटेन करता है। अगर फेयर होकर देखा जाए तो ये अपने दोनों काउंटर पार्ट से लार्ज होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो हरक्यूल्स है उसने अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया है दो हज़ार पंद्रह में अपने सबसे ज़्यादा वजन होने के कारण। Number six, the fattest dog. ऐसा कहा जाता है कि हमें किसी भी डॉग जिसका वजन बत्तीस पाउंड से ज़्यादा हो उसे अडॉप्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन इसका वजन तो सतहत्तर पाउंड्स का था। लेकिन इसके ओनर्स जब इसे लेने गए थे तो ये बात देखकर वे हैरान रह गए कि इसके इतने ज़्यादा वजन होने के बाद भी ये अपना पूरा वेट लेकर आराम से चल पाता है, इसे किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन खुशी की बात तो ये है कि इसने अपना पचास पाउंड्स का वजन कम कर लिया। इसके न्यू केयर गिवर्स ने इसे बहुत अच्छे डाइट पर रखा, जिसका नतीजा यह हुआ कि इसने अपने आप को पूरा ट्रांसफॉर्म कर लिया और अब इसे देखकर बहुत सारे ओनर्स अपने डॉग्स का एक्सेस वेट कम कराने में लगे हुए हैं। Number five, the fattest squirrel. यह कैलिफोर्निया के मैरो रॉक स्टेट में रहते हैं और यह जितना इनको होना चाहिए उससे डबल साइज़ के हैं। यह ग्रे वेस्टर्न है जो कि एक अर्बोरियल रोडेंट है जो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ मैक्सिको के वेस्टर्न कोस्ट के नेटिव्स हैं। यूनाइटेड स्टेट्स के कोस्टल एरियाज़ के ये भले ही बहुत बड़े स्क्वेरल्स हैं, लेकिन यह स्क्वेरल कुछ ज़्यादा ही बड़े हैं जिनकी हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। शायद इन्होंने कुछ ज़्यादा ही नट्स खाए हैं या तो फिर जो टूरिस्ट इनको फीड कराए हैं उनके जंक फूड की वजह से उन्हें ये परेशानी झेलनी पड़ रही है। Number four, the fattest rat. इसको देख के ऐसा लगता है कि ये सीधे टॉम एंड जेरी के एपिसोड से उठकर आए हों, लेकिन ऐसा नहीं है। यह इनका साइज़ इतना ज़्यादा है कि यह तो सीवर में भी फंस जाया करते हैं। यह एक बार एक मैन होल में भी फंस गए थे जर्मनी के एक टाउन में। शायद इसने अपने साइज़ को बहुत कम समझ लिया था, इसलिए वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वहाँ फिर तुरंत ही फायर फाइटर्स पहुँच गए और उन्होंने इसकी हेल्प की बाहर निकलने में। Number three, the fattest giraffe. अगर आपने कभी जिराफ को देखा होगा तो आपको तुरंत ही ये देख के पता चल जाएगा कि ये कितने मोटे हैं, क्योंकि जो नॉर्मल जिराफ होते हैं वे बहुत ही थिन होते हैं।
लेकिन इसका साइज़ तो कुछ ज़्यादा ही है। वैसे तो जिराफ animals में सबसे लंबे होते हैं, लेकिन ये जिराफ लंबा होने के साथ साथ मोटा भी है। ये तंजानिया का शाकी जिराफ है। एक average mass of male giraffe twenty six hundred pounds का होता है और एक फ़ीमेल जिराफ का टू थाउजेंड पाउंड्स का, और वह सत्रह से अठारह फीट लंबे होते हैं। लेकिन जो सबसे लंबा जिराफ है वो ट्वेंटी फीट का था, लेकिन इसने तो बाकी सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया। इसकी हाइट ट्वेंटी टू फीट की है और इसका वजन फिफ्टी वन हंड्रेड पाउंड्स का है। अगर देखा जाए तो एक एलिफेंट का वजन फोर पॉइंट वन टन का होता है। भले ही ये बहुत मोटा है, लेकिन इसकी स्पीड बाकी जिराफ से बहुत ज़्यादा है। एक नॉर्मल जिराफ पैंतालीस माइल्स प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकता है, लेकिन यह बावन माइल्स प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकता है। यह कितनी अनोखी बात है ना। लेकिन दुख की बात तो यह है कि कुछ पोचर्स इन्हें अपनी संपत्ति बनाना चाहते हैं और कुछ ज़ू तो तंजानिया से इसकी डील में भी लगे हुए हैं। Number two, fattest tiger. Actually हमें टाइगर्स बोलना चाहिए। ये टाइगर साइबेरिया में पाए जाते हैं, चाइना के हर्बिन प्रोविंस में। इनका ओवरवेट होना बहुत ख़तरनाक लगता है, लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि टाइगर्स का विंटर के समय में थोड़ा मोटा होना नॉर्मल है, क्योंकि ये टाइगर्स को ठंडे इलाके में रहते हैं और ये उनको एक्स्ट्रा fat के रूप में गर्माहट प्रदान करते हैं। लेकिन दुख की बात तो ये है कि शायद पार्क के जो ओनर्स हैं वो इनका ख्याल अच्छे से जानबूझ के नहीं रखते और वो जानबूझ के इन्हें ऐसा खाना खिलाते हैं जिसकी वजह से इनका वज़न बढ़े, और इन्हें एक्सरसाइज भी राइट अमाउंट में नहीं करवाते ताकि उन्हें मीडिया से अटेंशन मिल सके, जो कि सच में बहुत दुख की बात है। Number one, the fattest raccoon. इनको बंदर भी कहते हैं, लेकिन इसको एक बीमारी है थायराइड की। यह बचपन से ही काफ़ी ओवरवेट था। इसको एक पपी समझ के ही पाला गया था, जब तक कि एक औरत जिसका नाम पेलमर्स्टन था पेंसिल्वेनिया से इसको अपने साथ नहीं ले गई। यह दो हज़ार चार में ख़त्म हो गया और ये उस वक्त पचहत्तर पाउंड्स का था। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इसे फैटेस्ट रकून का टाइटल भी दिया था। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.